Everyone welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है how your spouse view you. आपके spouse जो है वो किस तरीके से आपको पर्सनालिटी को देखते हैं या आपको देखते हैं या क्या एडमायर आपके बारे में करते हैं। ये एक timeless कलेक्टिव reading है। कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज इट इज छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय में नोटिफिकेशंस मिल पाएँ और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। King of pentacles, Taurus energy आई है। ओके, अभी मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है nine of cups, the star, Aquarius energy है, बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं। नेक्स्ट आ रहा आपके पास थ्री ऑफ कॉइन्स, नेक्स्ट आ रहा है एम्प्रेस, नेक्स्ट आ रहा है द सन। अरे वाह, बहुत प्यारे कार्ड्स आए हैं। तो जो भी आपके spouse हो, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो या सेम जेंडर पे आप बिलीव करते हो, जैसे भी आप देखते हो, तो यहाँ पे ये चीज़ है, वो जो पर्सन है वो आपको एक स्टेबल पर्सन की तरीके से देखेंगे। जिस तरीके से ट्री की जो रूट होती है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि ट्री जो है वो ग्रो करेगा या नहीं करेगा या उसकी लाइफ कितनी होगी, तो उसी तरीके से वो आपको अपना लाइफ पार्टनर तो मानेंगे ही, लेकिन आपको जो है एक रूट सिस्टम की तरीके से मानेंगे कि आप ही जो है वो बहुत इंपॉर्टेंस उनके लिए रखोगे। आप बहुत स्टेबल हो, प्रैक्टिकल हो, आप ऐसे नहीं कि इमोशंस पे बह जाने वाले हो। ऐसा नहीं कि इमोशंस नहीं है, इमोशंस हैं, लेकिन जहाँ पे इमोशंस की ज़रूरत है वहाँ इमोशंस यूज़ कर रहे हो, जहाँ पे प्रैक्टिकलिटी की ज़रूरत है वहाँ प्रैक्टिकलिटी जो है वो यूज़ कर रहे हो। तो इस तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स है। नाइन ऑफ कप्स जो है विश फुलफिलमेंट को दिखाता है, एक खुशी को दिखाता है, जो चाहा वो मांगा, जो मिल गया। तो ऐसी एनर्जी है कि ईश्वर ने जो है जो भी दिया मुझे वो बहुत ज़्यादा दिया और जो मैंने नहीं भी सोचा था वो भी जो है एक अच्छे वे में मुझे मिला है। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। अगर आप सेम जेंडर में या फिर जो है ऑपोजिट जेंडर में या हेटेरोसेक्सुअल भी है तो भी जो है आपको जो भी ऑपोजिट पार्टनर होंगे वो जो है बहुत ज़्यादा स्वीट होंगे, केयरिंग होंगे, लविंग होंगे, चाहे उनका कोई भी जेंडर हो, लेकिन उसके बावजूद जो है वो प्रैक्टिकल होंगे, कभी-कभी हार्श भी होते होंगे क्योंकि इसमें नेगेटिव क्वालिटीज भी हैं। हार्शनेस जो है वो लाइफ को जीने का भी एक सलीका सिखाती है। ऐसा नहीं है कि हर समय जो है लाइफ में स्वीटनेस ही होगी, ज़्यादातर केसेस में जो है वो हमेशा यही होता है कि नेगेटिव चीज़ों का हमें सामना करना पड़ता है या चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, लेकिन उसको जो चैलेंजेस को आगे लेकर जाना है वो स्वीटनेस के साथ या काइंडनेस के साथ ही चल सकता है। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा स्टार का कार्ड है। तो स्टार जो है वो यही एनर्जी है कि एक ऐसी लाइफ जो आप होप करते हो, विश करते हो, या फिर आपको हीलिंग की अगर ज़रूरत है तो वो चीज़ है। और पॉजिटिव तरीके से आपके पर्सन जो है वो आपको देखेंगे कि कुछ प्रॉब्लम्स भी आ जाए, चैलेंजेस भी आ जाए, तो आप ना धैर्य छोड़ते हो, पेशेंस है आपके अंदर और आप होपफुल रहते हो चाहे कुछ भी हो जाए। तो ये चीज़ जो है उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप जो है बहुत ज़्यादा केयरिंग हो, लविंग हो और एनिमल्स को या पेट्स को या जो बड़े बुजुर्ग हैं जो घर में हैं तो उनकी जो है सेवा करना या उस तरीके से मतलब रखना कि उनको बांध कर रखना। अगर कोई परेशान हो भी रहा है या किसी भी तरीके का जो कोई प्रॉब्लम चल रही है, चाहे फाइनेंशियल हो चाहे पर्सनल हो, तो उसमें जो है आप लोगों को थाम कर रखते हो। आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग और रिजिलियंट पर्सन की तरीके से देखे जाओगे। नेक्स्ट आ रहा थ्री ऑफ कॉइन्स है। आप में के पास बहुत सारे स्किल्स होंगे, हो सकता है आप चाहे मतलब career आपका हो, जॉब हो या कुछ और हो, तो वो जो है आप अच्छे तरीके से कर पाते हो। ये नहीं कि आपने जो है आ, मतलब आधा अधूरा काम है या कुछ लोग जो है वो लेजी कह देते हैं किसी को, या फिर ये सोचते हैं कि भाई इसको कुछ नहीं आता या वो निपुण नहीं है। तो आप अपने काम में तो निपुण हो ही, प्लस आपकी जो और स्किल्स भी हैं वो भी आपको यूनिक बनाती है कि आपके पास इतनी कैपेबिलिटी है। जैसे मान लीजिए, सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ, आप जो है एक्स वाई जेड कंपनी में काम करते हो और वहाँ पे अच्छा काम कर रहे हैं, आपकी पेमेंट हो रही है, तो आप घर में जो है वो ये है कि आपको शौक है कि आपको कुकिंग करनी है या बेकिंग करनी है, केक बनाना अच्छे से आता है, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, इससे जेंडर का कोई लेना देना नहीं है। आपको पसंद है तो आप वो करते हो, या आपको गिटार बजाना बहुत अच्छी तरीके से आता है, या आप साउंड को कंपोज कर लेते हो, या आप एडिटिंग बहुत अच्छी करते हो, तो कोई ना कोई स्किल है, एक भी हो सकता है, मल्टीपल भी हो सकता है, तो मल्टी टैलेंटेड पर्सन की तरीके से वो आपको देखेंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एम्प्रेस आया, तो मैंने पहले ही कहा कि लविंग केयरिंग एक पर्सनालिटी है। जैसे बच्चे हैं घर में तो उनको प्यार से रखना, उनको समझाना, जैसे टीनेजर हो गए तो ये नहीं कि रेबल कर रहे हैं या विद्रोह कर रहे हैं कि भाई मेरी कोई बात नहीं समझता या जनरेशन गैप है तो लड़ाई झगड़ा हो रहा है, आप जो है मीडिएशन कर लेते हो और आपकी बात बच्चे या टीनेजर सुनते होंगे। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है और वो इस चीज को समझ कर बहुत ज्यादा खुशनसीब अपने आप को मानेंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे द सन का कार्ड आया, तो सन जो है वो ऐसी एनर्जी है कि आप वाइब्रेंट हो, ट्रांसपेरेंट हो और अपनी लाइफ में मूविंग फॉरवर्ड वाले एटीट्यूड के साथ रहते हो। आप ये नहीं जो पास्ट में हो गया उसको आप छोड़ दोगे पीछे, चाहे अच्छा हुआ हो चाहे बुरा हुआ हो, ना उसको खींच के लेकर आते हो, ना जो है उसके लिए परेशान होते हो। आप अनबॉदर्ड वाली सिचुएशन में रहते हो, किसी को परवाह करनी है वेल एंड गुड है, नहीं करनी है मेरे पास टाइम नहीं है। तो कुछ इस तरीके की चीज़ है और ये चीज़ जो है वो आपके spouse बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा पॉजिटिव एटीट्यूड यूजुअली ऐसा नहीं आ पाता है और उन्हीं लोगों का आ पाता है जो अपनी लाइफ में सब कुछ देख चुके होते हैं। तो जो देख चुके होते हैं वो जो है डरते नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ आगे बढ़ते जाते हैं। तो हो सकता है आपके पास्ट में कुछ ऐसी चीज़ें हुई हो जो आपके आपके spouse को आप खुद ही बता दोगे, लेकिन उससे जो है उन आपका जो करेज है, जो ब्रेवरी है, वो उन्हें समझ आ जाएगी और आपको वो रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कॉइन्स है। आपको अपना पैसा कमाना, फाइनेंशियल तरीके से अपने आप को सही रखना, ये सब जो है वो आपको बहुत अच्छी तरीके से आता होगा और आप money को इन्वेस्ट करना बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे द मैजिशियन का कार्ड आया है। तो मैजिशियन जो है वो यही एनर्जी है कि आप अपनी लाइफ को बहुत सारी चीज़ें मैनिफेस्ट कर पाते हो, आपको पता है कि आप क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो और कैसे कर रहे हो। और आपको अगर कुछ ऊपर नीचे या मैनिपुलेट भी करना पड़े, अब मैनिपुलेशन जो है वो हमेशा नेगेटिव तरीके से देखा जाता है, बट अगर अपना काम बनाना है तो चार लोगों को जो है अपने में मिलाना पड़ेगा, तभी जो है आप काम बना पाओगे। वो कला है आपके पास और आपको कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होगा। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स है। टू ऑफ कप्स जो है वो यही एनर्जी है कि आपके लिए वो जो एक सोलमेट वाली एनर्जी है, आप जिसको एक्सेप्ट करते हो मन से, फिर वो उसको एक्सेप्ट ही कर लेते हो हमेशा हमेशा के लिए। तो इस तरीके चाहे कोई भी डिफरेंसेस हो, आप उनका साथ नहीं छोड़ोगे, वो आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। तो कुछ ऐसी एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट का कार्ड है, कैंसर एनर्जी है। एक ऐसी एनर्जी है कि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों, जो शेडो साइड भी है, डार्कर साइड भी है, जैसे मैंने कहा मैनिपुलेशन है। तो अगर अपना काम बनाना है तो सामने वाले को जो है पकड़ना पड़ेगा या उसको अपनी बातों में लेकर आना पड़ेगा, तभी तो वो काम करेगा। तो वही चीज़ जो है वो आपको आती है और ऐसा नहीं है कि उसका आप जो है वो नुकसान कर रहे हो, ऐसा भी नहीं है। तो दोनों तरीके का एक प्रॉपर बैलेंस है और आपका मेन गोल जो है वो फोकस है अपने गोल के ऊपर या अपनी लाइफ बनाने के ऊपर या अपनी फैमिली के ऊपर, बस इससे ज़्यादा जो है आप कभी भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होते। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स है। यहाँ पे love जो है वो दोनों के बीच में बेहद ज़्यादा रहेगा। आपके spouse जो है वो आपको अपना लविंग पार्टनर या जैसे कह सकते हैं love ऑफ माय लाइफ, इस तरीके की चीज़ है और वो आप दोनों महसूस भी करोगे, प्लस आप उस चीज़ को एक्सेप्ट भी करोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे आपके लिए एट ऑफ वॉन्ड्स है। यहाँ पे कम्युनिकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है कि आप लोग एक दूसरे को एक्सेप्ट तो कर ही रहे हो, कम्युनिकेशन आपका ट्रांसपेरेंट है और आप लाइफ को क्रिएट कर पा रहे हो। लास्ट में आ रहा हायरोफेंट है। वो देखेंगे कि आपकी जो पर्सनालिटी है वो बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्म्ड है, आप समझदार बहुत हो, मेच्योर हो, प्लस आपका एक फन लविंग वाला जो नेचर है वो भी है। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस उनके लिए ये रखेगा कि आप अपनी वैल्यूज़ को नहीं छोड़ रहे हो। ज़्यादातर लोग जो है वो मॉडर्न टाइम के साथ जो है अपनी वैल्यूज़ को पीछे छोड़ते जा रहे हैं। आप वैल्यूज़ को जो है वो रख रहे हो और आगे भी देना चाहते हो। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है और आपके spouse जो है वो आपको इसी तरीके से देखेंगे। चलिए देखते हैं आपके spouse की तरफ से कुछ love मैसेजेस देख लेते हैं क्या आ रहा है।
डिमॉन्स्ट्रेट love, तो वो चाहते हैं कि थोड़े से एक्सप्रेसिव हो आप। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए फाइनेंशियली स्टेबल, तो आप फाइनेंशियली स्टेबल होना चाहते हो या फिर ऑलरेडी हो चुके होगे, तो ये चीज़ जो है उनको भी एक सुकून देती है। नेक्स्ट आ रहा है you are like an angel that come into my life to heal and nurture me, उन्हें ऐसा लगता है। नेक्स्ट आ रहा है I am not single, I am not taken, I am simply reserve for the right one. Next आ रहा है एक्सप्रेस love थ्रू गिफ्ट्स, तो गिफ्ट्स के थ्रू जो है वो अपना एक्सप्रेस करोगे। नेक्स्ट आ रहा है I am so happy you choose me, express love through gifts, ये दो दफे आया है तो आप दोनों ही जो है वो एक दूसरे को गिफ्ट देना पसंद करोगे। नेक्स्ट आ रहा सोलमेट, सोलमेट कार्ड भी आया था, सोलमेट का ये चिट भी आई है। नेक्स्ट आ रहा I want peace with you, तो यहाँ पे शांति आप लोग एक दूसरे के साथ क्रिएट कर रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है one love one heart one destiny. Next है आपके लिए it's amazing how one day someone walks into your life. Love is passion, obsession, someone you can't love without. और नेक्स्ट आ रहा है spend some quality time together. और नेक्स्ट आ रहा है you are so cute that I can not see your tears. तो यहाँ पे ये चीज़ है कि आपको वो क्यूट देखते हैं और आपके वो आँसू नहीं देखना चाहते हैं, तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। चलिए देखते हैं कि इस reading से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पर जो है एक कैक्टस आया है, नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे ओम आया है, एक सीजर आई है, एक स्पिरिचुअल चार्म आया है और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एक कटर आया है। तो यहाँ पे ये चीज़ है जो आपका सिंगलहुड है वो ख़त्म हो रहा है, आपके spouse जो है वो ये चीज़ देखेंगे, या जो आपने इमोशंस की, अ, क्या कह सकते हैं लैक ऑफ इमोशंस देखे, लोगों में जो है इस तरीके का बर्ताव देखा कि किसी को किसी की परवाह नहीं है, जो कि आजकल हो रहा है, तो वो चीज़ जो है वो आपको इस इंसान से नहीं मिलेगी, आपको इमोशंस मिलेंगे, वो आपकी परवाह करेंगे। नेक्स्ट आ रहा ओम आया है, तो ओम जो है स्पिरिचुअल विजडम को दिखाता है, आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ से भी जो है वो थोड़ा सा इंक्लाइन होंगे। नेक्स्ट आ रहा जो सीजर आई है, सीजर जो है वो ये चीज़ है कि आप कटिंग कर रहे हो उन लोगों की या उस सिचुएशन की या जो भी आपकी पेनफुल कंडीशन रही हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्पिरिचुअल चार्म है, आप बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड हो, angels और स्पिरिट जो है वो आपको कुछ भी बुरा नहीं होने देंगे, ठीक है। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे कटर है, ये वही चीज़ है, मुझे यहाँ पे लग रहा है आप टॉक्सिक लोगों को जो है वो रिमूव करोगे और आपके spouse जो है वो देखेंगे आपकी ग्रोथ को, तो इस तरीके की भी एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ love सॉन्ग। तो पहला आ रहा है आपके लिए जन्नत वे दर्शन रावल का, और नेक्स्ट आ रहा है मैं रहूँ या ना रहूँ अरमान मलिक का, और नेक्स्ट है एक दिन आप यस बॉस का। तो इस तरीके के गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की feelings जो है वो आपके लिए फील करेंगे। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.